नमस्कार दोस्तों, मैं पवन, मेरे चैनल Techy Pawan में आप सबका स्वागत करता हूं। मेरे चैनल पर आपको संपूर्ण मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा शास्त्र, बाल विकास, एक्ट्स, राइट्स, एनसीएफ 2005 और जितने भी शिक्षण से संबंधित टॉपिक्स हैं वो सभी मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगे। आप उन्हें प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे विशिष्ट बालकों का सातवां प्रकार, अधिगम निर्योग्य बालक, learning disable children. Number one, जिन बालकों को भाषा को लिखने, पढ़ने, समझने आदि में शारीरिक, मानसिक या अन्य किसी कारण से बाधा उत्पन्न होती है उसे अधिगम निर्योग्य बालक कहते हैं, अर्थात वो सीखने में पिछड़े बालक होते हैं। नंबर दो, ऐसे बालकों की संख्या, दिशा, वर्तनी संबंधी अशुद्धियाँ, अंक, गणितीय मानचित्र में कोई स्थान ढूंढने आदि में बाधा उत्पन्न होती है। सीखने की क्षमता में कमी ही अधिगम अक्षमता कहलाती है। सीखने की जो क्षमता में कमी होती है उसे ही हम अधिगम अक्षमता या लर्निंग डिसेबिलिटी कहते हैं। नंबर तीन, अधिगम निर्योग्यता को असामान्यता, व्यतिक्रम या अधिगम अक्षमता भी कहते हैं। इन्हें अधिगम अयोग्य बालक भी कहते हैं। इसे अधिगम विकार या अधिगम विचलन के नाम से भी जाना जाता है। अब देखते हैं किस किस प्रकार की अधिगम निर्योग्यता होती है। हमारे तथ्यों का चौथा पॉइंट है ये डिस्लेक्सिया। यह एक पढ़ने पठन संबंधी विकार होता है, कमी होती है। इसमें बालक को पढ़ने में कठिनाई होती है। इससे पीड़ित छात्र बी को डी, एम को डब्ल्यू और वाच को सा आदि एक जैसे अक्षरों में भेद करके पढ़ नहीं पाता है। चोटी को रोटी बोलता है, दरवाजे को वाजा पढ़ने लगता है। इनके लक्षण क्या है डिस्लेक्सिया वाले बालक के? नंबर ए, वर्णमाला सीखने में कठिनाई होती है इनको। नंबर बी, अक्षरों की ध्वनियाँ सीखने में भी कठिनाई होती है। सी, कंसंट्रेशन में कठिनाई होती है। डी, पढ़ते समय स्वर्ण अक्षर वर्णों का लोप कर देते हैं ये। ई, शब्दों को उल्टा करके पढ़ना या शब्दों का क्रम इधर उधर करके पढ़ देते हैं। नंबर एफ, पढ़ते समय शब्द में से अक्षर गायब कर देते हैं, जैसे शावक को शक पढ़ देते हैं। नंबर जी, समान उच्चारण की ध्वनियों को नहीं पहचानते ये। एच, भाषा के अर्थपूर्ण उपयोग को अभाव रहता है इनमें। आई, वाचन संबंधी कठिनाई होती है, अर्थात पढ़ने संबंधी कठिनाई। नंबर जे, यह एक जन्मजात विकार है। यह है डिस्लेक्सिया की लक्षण।
नंबर पाँच, डिसग्राफिया। यह एक लेखन संबंधी विकार है। यह डिस्लेक्सिया की तरह ही है, बस फर्क इतना सा है कि डिस्लेक्सिया में जो समस्या पढ़ने में हो रही थी वही समस्या डिसग्राफिया में लिखने की होती है। इसके लक्षण क्या है? ए, लिखते समय स्वयं से बातें करता है। बी, खराब हैंडराइटिंग होती है इन बच्चों की। नंबर सी, अपूर्ण अक्षर लिखते हैं या शब्द लिखते हैं अपूर्ण। डी, ये बी को डी लिख देते हैं, एम को डब्ल्यू लिख देते हैं, रोटी को चोटी लिख देते हैं। ध्यान रखना यहाँ लिखने का काम हो रहा है, डिसग्राफिया लिखने से संबंधित है। ई, अपने विचारों को लिपिबद्ध करने में भी इनको कठिनाई होती है। शब्दों के बीच अनियमित स्थान छोड़ देते हैं, अशुद्ध वर्तनी इनकी होती है। छठा, dyscalculia. यह एक गणितीय अक्षमता है। इसके लक्षण कौन से हैं? ए, गणित के तथ्यों, नंबर्स को समझने में कठिनाई होती है ऐसे बालकों को। बी, इसे न्यूमलेक्सिया भी कहते हैं। सी, गणितीय चिन्हों को ढंग से समझ नहीं पाते हैं। डी, गिनने के लिए अंगुलियों का प्रयोग करते हैं ज़्यादातर बड़े होने के बाद भी। एफ, ई, बजट बनाने में इनको कठिनाई होती है क्योंकि कैलकुलेशन का काम होता है। नंबर एफ, नकद मुद्रा के हस्तांतरण से भी इनको डर लगता है क्योंकि इनको कैलकुलेशन नहीं आती है। जी, तार्किक चिंतन की क्षमता का अभाव पाया जाता है, ये एनालिसिस नहीं कर पाते हैं। अब सातवीं प्रॉब्लम या अधिगम निर्योग्य बालक का सातवां प्रकार अफेजिया। यह बोलने तथा भाषा संबंधी संयुक्त विकार है, अर्थात बोलने और भाषा संबंधी दोनों का कॉम्बिनेशन वाला ये विकार है, प्रॉब्लम है। इसमें बच्चा भाषा संप्रेषण नहीं कर पाता और अपने विचारों को ढंग से व्यक्त नहीं कर पाता है। इसमें बालक भाषा को शब्दों के माध्यम से ढंग से अभिव्यक्त नहीं कर पाता है। यह एक जन्मजात प्रॉब्लम है, इसको भाषाघात भी कहते हैं। अब आठवां प्रकार देखते हैं अधिगम निर्योग्य बालक का, डिस्फेजिया। यह भी भाषा संबंधी विकार है, लेकिन यह जन्मजात नहीं होता है, बल्कि मस्तिष्क में कोई चोट लगने पर वह अफेजिया के लक्षणों से पीड़ित हो जाता है। इसे वाक संबंधी विकार भी कहते हैं। इससे ग्रसित बालक भी भाषा के माध्यम से अपने विचारों को अभिव्यक्त नहीं कर पाता है। नंबर नौ, डिस्थीमिया। यह एक तनाव संबंधी विकार है। इससे बच्चा तनावग्रस्त होकर नकारात्मक बातें करने लग जाता है। नंबर दस, डिस्प्रैक्सिया। इसको गतिक कौशल अक्षमता कहते हैं। इससे पीड़ित बालक के मस्तिष्क एवं शरीर के अंगों में कोऑर्डिनेशन नहीं हो पाता है, अर्थात मस्तिष्क कुछ और काम करना चाहता है और शरीर कुछ और काम करता है, जिसके कारण उसके सूक्ष्म पेशीय कौशल, फाइन मोटर स्किल्स जैसे कि लिखना, चित्र बनाना, स्थूल पेशीय कौशल, ग्रोस मोटर स्किल जिसमें बड़ी पेशियां, दौड़ना, बॉल फेंकना दोनों प्रभावित होते हैं। वो बॉल फेंकना इधर चाहता है और फिर इधर जाती है थोड़ा, तो कॉम्बिनेशन नहीं बैठता दिमाग का और मांसपेशियों का। यह शारीरिक विकास से संबंधित विकार है। यह चित्रांकन संबंधी असक्षमता है। यहाँ बोलने, पढ़ने तथा लिखने संबंधी समस्याएं एक साथ होती हैं। अब ग्यारहवां प्रकार देखते हैं, डिस्मोरफिया। इससे ग्रसित व्यक्ति में अपनी रूपरेखा, शरीर की सुंदरता को लेकर आत्मविश्वास की कमी होती है। व्यक्ति अपने आप को कुरूप समझता है और अपने चेहरे, दिखावट या आकार से संतुष्ट नहीं होने की वो बीमारी से ग्रसित होता है। बारहवां प्रकार बुलमिया। यह एक भोजन खाने का विकार है। इसमें बालक के पेट में जगह होने न होने पर भी खाना खाता रहता है। अब ये तीसरी बीमारी, यह अधिगम वाली बीमारी नहीं है, ये अलग है। प्रोजेरिया, कम आयु में ही वृद्धावस्था के लक्षण दिखाई देने लगते हैं। इसमें सिर बहुत बड़ा हो जाता है, जैसे आपने पा पिक्चर देखी होगी जिसमें अमिताभ बच्चन का सिर बहुत बड़ा हो गया था। एलेक्सिया, यह बिल्कुल डिसलेक्सिया के समान ही है, लेकिन अंतर यह है कि एलेक्सिया जन्मजात होती है। ज, एलेक्सिया जन्मजात नहीं होती, बल्कि मस्तिष्क पर किसी प्रकार की चोट या रोग होने पर यह उत्पन्न हो जाती है। यह आंशिक या स्थायी दोनों हो सकती है। नंबर पंद्रह, अग्रेफिया, यह अफेजिया का ही एक प्रकार है। नोट, डम या गूंगा सांकेतिक लैंग्वेज का प्रयोग करें। जब कोई डम या गूंगा हो तो उस समय सांकेतिक लैंग्वेज का हमें प्रयोग करना चाहिए।